नमस्कार, मैं हूं satyapal और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080। आज ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि और दिन रविवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 28 मई सन 2023। आज अष्टमी तिथि रविवार सुबह नौ बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगी, उसके बाद नवमी तिथि लगेगी। आज श्री दुर्गाष्टमी का व्रत भी किया जाएगा। आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Haryana में ग्रुप सी की भर्ती का एग्जाम शेड्यूल तैयार, 20 जून से 31 जुलाई तक होगी परीक्षा। झज्जर कोर्ट में आई भर्ती, दसवीं पास फटाफट करे अप्लाई। रेसलर्स विवाद में Haryana में किसानों की धरपकड़, महापंचायत के लिए दिल्ली जा रही महिलाएं हिरासत में ली। Haryana में अब नौवीं के विद्यार्थियों को पढ़ाए जाएंगे छह विषय, संस्कृत, पंजाबी व उर्दू में से चुनना होगा एक कोई विषय। Haryana के पैंसठ हजार युवाओं को मिलेगी सरकारी नौकरी, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana में ग्रुप डी भर्ती को लेकर बड़ी खुशखबरी, इन लोगों को मिलेगा पांच अंक का लाभ, नियम बदला गया, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana के कॉलेजों में दाखिला लेने वाले छात्रों का इंतजार हुआ खत्म, यूजी कक्षाओं का शेड्यूल हुआ जारी। इस हफ्ते सोने चांदी में आई बड़ी गिरावट, बताएंगे सोने व चांदी के ताजा भाव। सरकारी नौकरी अपडेट, आईडीबीआई बैंक में 1036 पदों पर निकली भर्ती, 7 जून से करें अप्लाई, 2 जुलाई को होगा एग्जाम। और अब खबरें विस्तार से। Haryana के लोगों को अभी चार दिन और गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग ने राज्य में 31 मई तक बारिश के आसार बताए हैं। जून की शुरुआत होते ही नौतपा में अधिकतम तापमान बढ़ना शुरू हो जाएगा। इसकी वजह यह भी है कि जून में इस बार सामान्य से कम बारिश होने का मौसम विभाग संभावना जता रहा है। Haryana में इसका सबसे ज्यादा असर धान के किसानों पर पड़ने वाला है। बारिश कम होने के कारण धान की रोपाई पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। हालांकि मई महीने में बारिश अच्छी होने के कारण बिजाई का रकबा पिछले साल के मुकाबले बढ़ा है। मौसम विभाग की माने तो जून में इस बार सामान्य से बानवे परसेंट बारिश कम होगी। जून में पारा 45 डिग्री के पार पहुंचेगा। इसकी वजह बारिश कम होना रहेगा। तेज गर्मी से बचने के लिए मौसम विभाग गाइडलाइन पहले ही जारी कर चुका है। बच्चों और बुजुर्गों को विभाग की ओर से घर में रहने की सलाह दी गई है। साथ ही मौसम विभाग ने 28 से 30 मई और 1 जून तक उत्तर पश्चिमी व दक्षिणी हवाएं चलने से बारिश की संभावना जताई है। Haryana में राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने शनिवार को हिसार के उकलाना में पूर्व विधायक नरेश सेलवाल की अध्यक्षता में जनसभा को संबोधित किया। दीपेंद्र ने भाजपा जजपा को घेरा। दीपेंद्र ने कहा कि जंतर मंतर पर पहलवानों पर कहर बरपाया जा रहा है। यूपी का सांसद मेरा नाम ले रहा है कि दीपेंद्र हुड्डा इनका साथ दे रहा है। हम साथ देंगे, अपनी बेटियों को न्याय दिलाने के लिए साथ दे रहे हैं। हमारी संस्कृति ऐसी है कि दुश्मन की बेटे की इज्जत को भी सर्वोपरि माना जाता है। मेरे बार बार नाम लेने से हम पीछे हट जाएंगे तो यह भाजपा की गलतफहमी है। सीएम को नौ साल तक गाँव की याद नहीं आई। जब लोगों ने सरकार को उखाड़ने का मन बना लिया तो चुनावी साल शुरू होने पर एक एक जगह जा रहे हैं। या जन संवाद है या जन अपमान। विधवा महिला को कह रहे हैं कि इसे सिखाकर भेजा है। साथ ही एक पार्टी वर्कर कह रहे हैं कि इसकी पिटाई करो। इनका घमंड सातवें आसमान पर पहुंच चुका है। हिमाचल और कर्नाटक अभी झांकी है, पूरी फिल्म Haryana में अभी बाकी है। दीपेंद्र ने कहा कि पूरी भाजपा मेरे पीछे लगी हुई है।
Haryana में कांग्रेस के संगठन के ऐलान की तैयारी शुरू हो गई है। इसको लेकर कांग्रेस अध्यक्ष उदय भान ने राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से दिल्ली जाकर मीटिंग की। वहां से मिले सिग्नल के बाद पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कांग्रेस विधायक दल की मीटिंग बुला ली है। इस मीटिंग में सबसे खास बात यह है कि एंटी हुड्डा खेमे के चेहरे भी दिखाई देंगे। पार्टी की ओर से इन्हें भी मीटिंग का न्योता दिया गया है। इस बार मीटिंग पूर्व सीएम के आवास पर नहीं, बल्कि पार्टी के मुख्यालय में इकतीस मई को बुलाई गई है। मीटिंग में Haryana मामलों के प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल और प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान मौजूद रहेंगे। इससे पहले तक हुड्डा खेमा अपने स्तर पर ही मीटिंग कर फैसले ले रहा था। दिल्ली दौड़ के बाद नेताओं को यह बताया गया है कि आपसी मतभेद भुलाकर नेताओं को एक साथ एक मंच पर आना होगा। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के जनसंवाद कार्यक्रम को लेकर एक बार फिर से विवाद पैदा हो गया है। महेंद्रगढ़ में शुक्रवार को गांव नांगल सिरोही में सीएम का जनसंवाद कार्यक्रम था, जिसमें ब्लॉक महेंद्रगढ़ के सरपंच और सरपंच प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया, लेकिन दो सरपंचों को सीआईए की टीम ने रास्ते में ही गिरफ्तार करके नजरबंद किया गया। साथ ही रात को आठ बजे केस दर्ज करके उन्हें जमानत पर रिहा किया गया। इससे सरपंच भड़के हुए हैं। उन्होंने इस मामले को लोकतंत्र की हत्या बताया है। गाँव माजरा खुर्द की सरपंच दीपिका के पति प्रवीण और दूलोट अहिर के सरपंच देवेंद्र पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। साथ ही प्रवीण के अनुसार थाने में आकर उन्होंने हमारे फोन छीनकर बंद कर दिए और शाम तक नजरबंद रखा। दिल्ली में जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना जारी है। 28 मई को महिला पहलवानों के लिए जन समर्थन जुटाने के लिए Haryana के गांव में खाप पंचायत, टोल कमेटियां गांव-गांव जाकर पंपलेट बांट रही है, ताकि कोई भी दिक्कत आने पर पंपलेट पर दिए गए नंबरों पर संपर्क किया जा सके। हिसार से किसान जंतर मंतर के लिए सुबह साढ़े छह बजे रवाना होंगे। पहलवानों के धरने को लेकर एक बार फिर से भाजपा नेता बबीता फोगाट और गुरनाम चढ़ूनी भिड़ गए हैं। बबीता ने ट्वीट कर लिखा कि यह बेहद ही शर्मनाक और दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि जंतर मंतर से शुरू हुए आंदोलन की अगुवाई अब गुरनाम चढ़ूनी जैसे आंदोलनजीवी द्वारा की जा रही है। उन्होंने आगे लिखा कि महिलाओं के अधिकार के लिए उठी मांग व आंदोलन अब देश विरोधी ताकतों तथा खास राजनीतिक परिवारों को सुपुर्द होती दिख रही है। वहीं चढ़ूनी ने बबीता फोगाट के ट्वीट पर जवाब देते हुए कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण ये नहीं कि हम खिलाड़ियों के साथ खड़े हैं, दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि आप अपनी राजनीति चमकाने के लिए अपनी सगी बहनों के साथ भी नहीं खड़े हुए और हमें गर्व है कि हम आंदोलनजीवी हैं। वहीं इस ट्वीट पर बबीता को आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ रहा है। एक यूजर्स ने तंज कसते हुए कहा कि शर्म तो तेरे जैसे दलाल को आनी चाहिए, एक महीने से कोई शब्द नहीं आया, लेकिन जैसे ही इसके आका के खिलाफ कुछ बोल दिया गया तो आ गए अपने औकात दिखाने। तेरे जैसे दलालों की वजह से इन देश की बर्बादी हो रही है, जो अपनी बहन की ना हुई वो किसी और की क्या होगी। भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ पहलवानों के समर्थन में रविवार को नई दिल्ली में होने वाली महिला महापंचायत से पहले शनिवार शाम को Haryana में किसानों की धरपकड़ शुरू हो गई। किसानों को दिल्ली पहुंचने से रोकने के लिए पुलिस द्वारा उन्हें हिरासत में लिया जा रहा है। उधर किसान नेता राकेश टिकैत ने वीडियो जारी कर कहा कि महिला महापंचायत में जाने से रोकने के लिए पुलिस ने उनके कार्यकर्ताओं के पीछे फोर्स लगा दी है। उन्होंने अल्टीमेटम दिया कि अगर रात दस बजे तक पुलिस फोर्स नहीं हटाई गई तो वह ग्यारह बजे दोबारा लाइव होकर कार्यकर्ताओं से ट्रैक्टर लेकर दिल्ली निकलने को कहने को मजबूर हो जाएंगे। उधर जंतर मंतर पर महीने भर से बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ धरना दे रहे पहलवानों के पक्ष में रविवार को दिल्ली में नई संसद भवन के सामने महिला महापंचायत होनी है। इसके लिए पंजाब Haryana से बड़ी संख्या में किसानों के जत्थे दिल्ली कूच की तैयारी कर रहे हैं। इससे पहले योग गुरु बाबा रामदेव का गुस्सा ब्रजभूषण पर फूटा। राजस्थान के भीलवाड़ा में बाबा रामदेव ने बिना नाम लिए कहा कि कुश्ती संघ का मुखिया रोज बहन बेटियों के बारे में बकवास करता है, उसे तुरंत अरेस्ट करना चाहिए। Haryana में बत्तीस हजार भर्तियों के लिए Haryana स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एचएसएससी ने तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए एचएसएससी की ओर से एग्जाम शेड्यूल तैयार कर लिया गया है। 20 जून से 31 जुलाई तक गर्मियों में होने वाली छुट्टियों में इन भर्तियों के लिए एग्जाम आयोजित किया जाएगा। परीक्षा में नकल को रोकने के लिए चार बार कोड वाले पेपर रहेंगे। इनमें उम्मीदवार की हिडन डिटेल रहेगी। इस तकनीक के जरिए पेपर लीक की संभावना जीरो फीसदी रहती है। बत्तीस हजार भर्ती के लिए तीन लाख छब्बीस हजार युवाओं ने आवेदन किया है। Haryana एसएससी के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि सीईटी में ग्रुप सी के लिए बारहवीं तो वहीं ग्रुप डी के लिए दसवीं की न्यूनतम योग्यता रखी गई है। ग्रुप सी के डेढ़ महीने में एग्जाम कराने के बाद सितंबर महीने में ग्रुप डी के पदों के लिए एग्जाम की एचएसएससी की तैयारी है। कमीशन इस एग्जाम से पहले ही ग्रुप सी का रिजल्ट जारी करने की तैयारी कर रहा है। इसकी वजह यह है कि जो युवा इस एग्जाम में असफल रह जाते हैं वह ग्रुप डी के लिए भी आवेदन कर पाएंगे। Haryana में ओल्ड पेंशन स्कीम यानी ओपीएस की मांग फिर से तेज होने लगी है। अपनी मांग को लेकर Haryana के कर्मचारी प्रदेश भर में साइकिल यात्रा निकालने जा रहे हैं। 2 जून को नांगल चौधरी से यात्रा की शुरुआत होगी। पूरे प्रदेश में घूमकर समर्थन जुटाने के बाद यात्रा 23 जून को चंडीगढ़ में कूच करेगी। ओपीएस यानी ओल्ड पेंशन स्कीम मांग समिति के प्रदेश अध्यक्ष विजेंद्र धारीवाल ने बताया कि राज्य के कर्मचारी अपनी मांगे मनवाने के लिए लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन सरकार ने अभी तक इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया है। मजबूरी में अब आंदोलन की राह पकड़नी पड़ रही है। Haryana के बारहवीं कक्षा पास कर चुके युवाओं के लिए विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में दाखिले का इंतजार खत्म होने वाला है। उनतीस से इकतीस मई तक कॉलेज प्रोफाइल भरे जा सकेंगे, जबकि 5 से 19 जून तक ऑनलाइन आवेदन करना होगा। 1 जुलाई को प्रथम मेरिट लिस्ट जारी होगी, तो वहीं 21 जुलाई से कक्षाएं शुरू होंगी। Haryana मूल के छात्रों के लिए दाखिले में परिवार पहचान पत्र होना अनिवार्य किया गया है। उच्चतर शिक्षा निदेशक की ओर से सभी राजकीय, एडेड व प्राइवेट कॉलेजों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। पहली मेरिट लिस्ट में चयनित युवाओं को फीस जमा कराने की समयावधि अलग से प्रवेश पोर्टल पर ही जारी की जाएगी। इसी के साथ दूसरी मेरिट लिस्ट की समयावधि की जानकारी भी प्रवेश पोर्टल के जरिए ही मिलेगी। हालांकि बची हुई सीटों पर ओपन काउंसलिंग और दोबारा से प्रवेश पोर्टल पर आवेदन का मौका 21 जुलाई को दिया जाएगा। सत्र के दौरान सभी आवेदकों से सौ रुपए पंजीकरण शुल्क लिया जाएगा। राजकीय कॉलेजों में सभी छात्राओं और अनुसूचित जाति के विद्यार्थियों की पूरी फीस माफ रहेगी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज झज्जर में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह अपने आवेदन भेज सकते हैं। पुरुष या महिला जो भी उम्मीदवार इच्छुक हैं वह अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेज सकता है। आपको बता दें कि लिफ्ट ऑपरेटर और जनरेटर ऑपरेटर के लिए भर्ती की जा रही है। आवेदन करने की अंतिम तिथि छह जून दो हजार तेईस है। लिफ्ट ऑपरेटर के लिए उम्मीदवार हिंदी या फिर संस्कृत विषय से दसवीं पास होने चाहिए। जनरेटर ऑपरेटर के लिए उम्मीदवार दसवीं पास होने चाहिए तथा उनके पास संबंधित ट्रेड में आईटीआई धारक होना चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा, यानी ये भर्तियां निःशुल्क फ्री है।
Haryana में शिक्षा व पुलिस विभाग में खाली पड़े पदों को भरने की कवायद मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने शुरू कर दी है। बुधवार को सीएम खट्टर ने निजामपुर में जनसंवाद कार्यक्रम के दौरान दोनों विभागों में पैंसठ हजार पद भरने की घोषणा कर दी है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने बताया कि उनके कार्यकाल में पिछले आठ वर्षों के दौरान एक लाख चार हजार युवाओं को सरकारी नौकरियां प्रदान की गई हैं। इसी के साथ शिक्षा व पुलिस विभाग में पैंसठ हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया आरंभ की जानी है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि वर्तमान राज्य सरकार नौकरियों में पूरी पारदर्शिता बरत रही है। पिछले छह साल के दौरान महेंद्रगढ़ में चार हजार से अधिक युवाओं को नौकरी दी जा चुकी है। सीएम ने आगे कहा कि अगर कोई नौकरी के नाम पर पैसे की मांग करता है तो उसकी शिकायत करें। 24 घंटे के अंदर ऐसे लोगों को जेल के अंदर बंद करने का काम किया जाएगा। सीएम खट्टर ने कहा कि राज्य सरकार आने वाले चार महीनों में विभिन्न विभागों में पैंसठ हजार नौकरियां देने का काम करेगी। तीस हजार से ज्यादा ग्रुप सी की नौकरियां दी जाएंगी, जिसके लिए एक सप्ताह बाद परीक्षा शुरू हो जाएगी। यह परीक्षा एक महीने में समाप्त हो जाएगी। इसके बाद ग्रुप डी के लिए भर्ती प्रक्रिया आरंभ की जाएगी और अगले छह महीने के दौरान ही पीजीटी व पुलिस भर्ती की जाएगी। उपरोक्त सभी के लिए राज्य सरकार ने चार से छह महीने का समय निर्धारित किया है। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड यानी एचबीएसई से मान्यता प्राप्त स्कूलों में इसी सत्र से नौवीं कक्षा के विद्यार्थियों को पांच की जगह छह विषय पढ़ाए जाएंगे। इसके लिए शिक्षा बोर्ड ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। पहले स्कूलों में पांच विषय पढ़ाए जाते थे, लेकिन इस सत्र से इन पांच विषयों को बढ़ाकर छह विषय करने की योजना बनाई गई है। इन विषयों में तीन भाषाई विषय अनिवार्य कर दिए गए हैं। अंग्रेजी व हिंदी के बाद अब तीसरे भाषाई विषय के तौर पर संस्कृत, पंजाबी और उर्दू में से किसी एक सब्जेक्ट को विद्यार्थियों को चुनना होगा। Haryana बोर्ड के नए निर्देशों के बाद अब शिक्षा विभाग भी स्कूलों में पीरियड की व्यवस्था बनाने में जुट गया है। बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर वीपी यादव ने बताया कि अगले साल से दसवीं, फिर ग्यारहवीं और उसके बाद बारहवीं में नौवीं की तरह छह विषय अनिवार्य कर दिए जाएंगे। हिंदी में फेल होने पर संस्कृत विषय के अंकों के आधार पर विद्यार्थी पास हो सकेगा। विशेषज्ञों का मानना है कि नब्बे फीसदी विद्यार्थी संस्कृत चुनने का काम करेंगे। संस्कृत भाषा के वैदिक रूप में सभी वेदों की संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक तथा उपनिषद ग्रंथ लिखे गए हैं। Haryana के विद्यार्थी भी अब संस्कृत पढ़कर इन ग्रंथों की समझ हासिल कर पाएंगे, जिससे उनका कौशल भी विकसित होगा और विद्यार्थी इनके अलावा भी कई अन्य ग्रंथों व पुराणों को पढ़ सकेंगे। संस्कृत सभी भाषाओं की जननी है, इसे बढ़ावा देना बहुत शानदार बात है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, Haryana के ग्रुप सी और ग्रुप डी की सभी सरकारी भर्तियां कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी के माध्यम से की जाएंगी। फिलहाल ग्रुप डी से संबंधित एक अपडेट सामने आ रही है। प्रदेश में अब ग्रुप डी की भर्तियों में सामाजिक आर्थिक आधार पर पांच अंकों का लाभ मिल पाएगा। इस बारे में Haryana कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी ने सरकार को लिखा था कि ग्रुप डी की भर्ती में सामाजिक आर्थिक आधार पर कितने अंकों का लाभ दिया जाना चाहिए। अगर किसी महिला के ससुराल पक्ष में किसी की सरकारी नौकरी नहीं है तो उसे पांच अंकों का लाभ दिया जाएगा। साथ ही इसी प्रकार अगर किसी लड़की के परिवार में कोई नौकरी नहीं है तो उसे भी पांच अंकों का लाभ मिलेगा। वहीं ग्रुप डी का रजिस्ट्रेशन करने के लिए पोर्टल मंगलवार के बाद कभी भी खुल सकता है। सभी आवेदक ध्यान दें कि इसे पंद्रह दिन के लिए खोला जाएगा। आपको साथ ही बता दें कि ग्रुप डी के लिए ग्यारह हजार सात सौ चौरानवे पदों पर यह भर्ती की जानी है। हालांकि इसमें पदों की संख्या और बढ़ सकती है। सरकार ने विभाग से ग्रुप डी के खाली पदों का ब्यौरा भेजने की मांग कर दी है। वहीं दस लाख चौवन हजार युवा पहले से ही ग्रुप डी के लिए रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। आयोग का कहना है कि ग्रुप डी की परीक्षा सितंबर महीने में हो सकती है।
नए संसद भवन का इनॉग्रेशन रविवार दोपहर यानी आज 12 बजे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी करेंगे। कार्यक्रम को लेकर तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। विभिन्न राज्यों से मेहमानों का आना भी शुरू हो चुका है। शनिवार को चेन्नई के धर्मपुरम अधीनम के 25 संत दिल्ली पहुंचे। अधीनम के महंत ने सुनहरा राजदंड यानी सेंगोल पीएम मोदी को सौंपा। इसे नए संसद भवन में रखा जाएगा। संतों ने मोदी को विभिन्न मठों का प्रसादम भी दिया। इस मौके पर मोदी ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि भारत की आजादी में तमिल लोगों के योगदान को वह महत्व नहीं दिया गया जो दिया जाना चाहिए था। पीएम मोदी ने कहा कि तमिल परंपरा में शासन चलाने वाले को सेंगोल दिया जाता था। सेंगोल इस बात का प्रतीक था कि उसे धारण करने वाले व्यक्ति पर देश के कल्याण की जिम्मेदारी है, वह कभी कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होगा। जब भारत की आजादी का क्षण आया तब यह सेंगोल ही था कि गुलामी वाले कालखंड और आजादी के कालखंड को आपस में जोड़ दिया था। अच्छा होता कि आजादी के बाद इस सेंगोल को पर्याप्त मान सम्मान दिया जाता। भारत की महान परंपरा के उसी सेंगोल को संसद भवन में स्थापित किया जाएगा। कांग्रेस समेत 20 विपक्षी पार्टियों ने उद्घाटन समारोह के बहिष्कार का ऐलान किया है। साथ ही विपक्ष का कहना है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को दरकिनार कर प्रधानमंत्री से इसका इनॉग्रेशन कराने का निर्णय न केवल गंभीर अपमान है बल्कि यह लोकतंत्र पर भी सीधा हमला है। वहीं भाजपा समेत 25 पार्टियां उद्घाटन समारोह में शामिल होने वाली हैं। इस हफ्ते सोने चांदी के दामों में गिरावट देखने को मिली है। सराफा बाजार में इस हफ्ते की शुरुआत यानी 22 मई को सोना साठ हजार सात सौ साठ रुपए पर था, जो अब साठ हजार एक सौ बयालीस रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया है। यानी इस हफ्ते इसकी कीमत में छह सौ अठारह रुपए की कमी आई है। इस हफ्ते चांदी में डेढ़ हजार से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली है। इस हफ्ते की शुरुआत में ये बहत्तर हजार पिचानवे रुपए पर थी, जो कि अब सत्तर हजार पाँच सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। यानी इस हफ्ते इसकी कीमत पंद्रह सौ पिचानवे रुपए कम हुई है। इस साल सोना बासठ हजार तक पहुंचने का अनुमान था, लेकिन मौजूदा परिस्थितियों में शेयर बाजार में जारी उतार चढ़ाव के कारण सोने को सपोर्ट मिल रहा है। इसी के चलते इस साल के आखिर तक सोना पैंसठ हजार रुपए प्रति 10 ग्राम तक जा सकता है। आप सोना और चांदी का भाव आसानी से घर बैठे भी पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ नवासी पचपन छियासठ चवालीस तैंतीस नंबर पर मिस्ड कॉल देना होगा और आपके फोन पर मैसेज आ जाएगा। इसमें आप लेटेस्ट रेट्स चेक कर सकते हैं। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना Haryana का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार।